हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी को एक बार फिर आपके अपने YouTube channel exam elite zone में। आज हम लोग इस वीडियो में 9 अगस्त 2018 के 2nd shift के पेपर को हम लोग आज इस वीडियो में सॉल्व करने वाले हैं। जैसा कि पता है आप लोगों को एएलपी जो लास्ट टाइम हुआ था एग्जाम, वह कब हुआ था? 2018 में। तो 2018 का पेपर है जो कि आपके लिए अगर एएलपी 2024 की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपके लिए काफ़ी ही बेनिफिशियल होगा यह वीडियो, क्योंकि आप जान पाएंगे कि जो 2018 में किस तरह के पेपर पूछे गए थे, किस स्टैंडर्ड का क्वेश्चन था। तो इससे पहले हम आगे बढ़े, जो फर्स्ट शिफ्ट का पेपर था उसको भी हम लो-, हम लोगों ने सॉल्व करवा के इस चैनल पे अपलोड कर दिया है। अभी तक नहीं देखे तो जाकर के अवश्य ही देख ले, जिसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं। तो चलिए हम लोग चलते हैं, वीडियो को शुरू करते हैं, पहले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इस वीडियो में हम लोग रीजनिंग और मैथ के सारे सवालों का हम लोग इस वीडियो में सॉल्व करेंगे और जानेंगे कि कैसे कम से कम समय में क्वेश्चन को ऑप्शन के हेल्प से भी बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व हो सकते हैं। तो ऑप्शन के हेल्प से भी हम लोग सॉल्व करने की कोशिश करेंगे और आपको बताएंगे कि कैसे एग्जाम में सॉल्व करना चाहिए। तो मैथ और रीजनिंग के सारे सवालों को आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे। वीडियो के अंत तक अवश्य बने रहिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को अवश्य ही सब्सक्राइब कर ले। चलिए हम लोग चलते हैं पहले क्वेश्चन की तरफ। देखिए कहा गया है दो पाइप एक साथ काम करते हुए किसी टंकी को 3 घंटे में और 4 घंटे में भर सकता है, जबकि एक तीसरी पाइप है उसको 8 घंटे में खाली कर, कर सकती है। जब टंकी 1/2 भरी हुई है तो सभी तीनों पाइप को एक साथ खोल दिए जाते हैं तो टंकी को पूरी तरह से भरने में कितना समय लगेगा। मान लीजिए टंकी एक पाइप एक ए है जो कि 3 घंटे में भर देता है, एक पाइप बी है वह 4 घंटे में भर देता है और पाइप सी जो कि खाली करता है वह क्या है 8 घंटे में खाली कर देता है। हम तीनों क्या ले लेंगे, एलसीएम। एलसीएम कितना हो जाएगा, हम 24 ले लेते हैं, 24 होगा तो ए की क्षमता कितनी हो जाएगी, ए की क्षमता क्या हो जाएगा 24/3 मतलब 8। बी की क्षमता कितनी हो जाएगी 24/4 मतलब 6 और सी की क्षमता कितनी हो जाएगी 24/8 मतलब 3। देखिए हमको क्या कहा गया है, जब टंकी 1/2 भरी हुई है, अगर हम मान ले टंकी की जो धारिता है 24 यूनिट है, 24 है, तो भरी हुई पार्ट कितना हो जाएगा 1/12, मतलब खाली कितना है इसका 11/12 पार्ट, मतलब 24/11/12 पार्ट ही हमें इसको भरना है। तो देखिए अगर तीनों एक साथ खोल दिए जाते हैं तो ए बी दोनों तो भरने वाले दोनों को ऐड कर लेंगे, लेकिन सी क्या है उतना ही खाली करने वाले, मतलब 14 माइनस 3 कितना हो जाएगा 11। 11 क्या होगा, तीनों का क्षमता कितनी हो जाएगी 11 यूनिट हो जाएगी जब तीनों एक साथ काम कर रहा होगा। तो एक घंटे में 11 यूनिट भरती है तो इतना को भरने में कितना टाइम लगेगा, इसको हम 11 से डिवाइड कर लेंगे, 11 से 11 हो जाएगा कैंसिल, 12 दूनी क्या हो जाएगा 24, मतलब क्या हो जाएगा तीनों मिल करके 2 घंटे में भर देगा। ठीक है, इस तरह से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं आप लोगों को समझ में आया होगा। अगर किसी भी तरह कोई भी डाउट रह जाता है तो आप लोग कमेंट कर सकते हैं, हम समझाने की हर एक क्वेश्चन को इसी तरह से कोशिश करेंगे कि आपको समझ में आए और एग्जाम में ऐसे ही आप सॉल्व कर सकते हैं। देखिए कहा गया है एक वृत्त पर एक दूसरे पर 75 डिग्री के कोण पर झुकी हुई स्पर्श रेखा की एक जोड़ी खींचने के लिए यह आवश्यक है कि स्पर्श रेखाओं को वृत्त की उन दो त्रिज्या के अंतिम बिंदुओं पर खींचे जाएं जिनके बीच का कोण डैश है। देखिए।
ये क्या है आपका सर्कल है, इसके जो स्पर्श रेखा हो जाएगा, इसके टेंजेंट होगा, ये टेंजेंट और ये टेंजेंट जहां पर मिलता है वह क्या है 75 डिग्री का ये जो एंगल बना रहा है ये क्या है 75 डिग्री का एंगल बनाता है। लेकिन कहा गया अगर 75 डिग्री एंगल बनाता है तो जो दोनों का रेडियाई है, रेडियाई के बीच का एंगल वह कितना होगा वो आपको निकालना है, ये निकालने हैं। ठीक है, तो देखिए इस एंगल क्या हो जाएगा, इस इतना और ये दोनों एंगल का सम क्या होगा 180 डिग्री होता है, मतलब 180 डिग्री माइनस अगर 75 कर लेते हैं तो आपको जो ये एंगल है, ये जो रेडियाई पे जो एंगल बना है वो एंगल आपका आ जाएगा। ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा आपको 105 डिग्री, जो कि ऑप्शन नंबर एक में दिया है 105 होगा। देखिए अगर ये अगर आपको नहीं याद रहता है, देखिए ये देखिए यहाँ पर एक चतुर्भुज बन रहा है ए बी ओ सी मान लेते हैं, तो ए ओ बी सी क्या है चतुर्भुज बन रहा है। देखिए जो टेंजेंट है स्पर्श जो यहाँ कर रहा है बिंदु, वहां पर क्या होगा, ये जो है रेडियस रेडियस क्या होगा उस पर 90 डिग्री क्या होगा कोण बनाएगा, तो ये समकोण है तो ये नब्बे नब्बे हो गया और ये पचहत्तर हो गया, तो उसको भी तीन साठ माइनस माइनस करेंगे तो ये बात आपको एक सौ एक सौ पाँच डिग्री ही आएगा। क्वेश्चन नंबर देखिए अगला, कहा गया है एक बगीचे में आम और नीम नीम के तीन सौ इकसठ पौधे हैं, आम और नीम के तीन इकसठ पौधे हैं, दोनों का अनुपात दे दिया है आठ अनुपात ग्यारह, तो बगीचे में नीम के कितने पौधे हैं। ठीक है, देखिए आठ प्लस नौ कितना हो जाएगा उन्नीस, उन्नीस यूनिट का वैल्यू दे दिया है तीन सौ इकसठ, तो पूछा गया है नीम के के पौधे कितने हैं, नीम कितने हैं ग्यारह यूनिट, इसको ग्यारह से मल्टीप्लाई कर लीजिए, उन्नीस से कर जाएगा ये, उन्नीस को ग्यारह से करेंगे कितना हो जाएगा नौ दस और ये हो जाएगा दो, मतलब दो सौ नौ। ठीक है, अगला सवाल को देखिए, कहा गया है x three x square plus a x plus four x minus five द्वारा पूर्णतः विभाजित है, तो ए का मान ज्ञात करना है। देखिए एक्स माइनस फाइव से अगर डिविजिबल है कोई नंबर तो क्या हो जाएगा x minus five equal to हम जीरो पुट करेंगे, एक्स का जो वैल्यू फाइव आया, जिस वैल्यू में अगर हम इस इस इक्वेशन में हम फाइव एक्स का वैल्यू पुट करते हैं, इसका वैल्यू क्या है जीरो के इक्वल आना चाहिए, मतलब एक्स का वैल्यू मतलब कितना होगा थ्री इंटू एक्स का स्क्वायर मतलब पांच का स्क्वायर पच्चीस plus five a plus four is equal to zero, मतलब पचहत्तर प्लस चार कितना हो जाएगा सेवेंटी नाइन, माइनस में होगा मतलब five a is equal to minus seventy nine, तो ए इज इक्वल टू कितना हो जाएगा minus seventy nine by five, इसको काट लीजिए तो आपको कितना हो जाएगा आठ और चौदह एक पंद्रह, मतलब फिफ्टीन पॉइंट एट माइनस में fifteen point eight option number दो में दिया हुआ है। अगला सवाल देखिए सांख्यिकी का सवाल है, कहा गया the given data show that the registration of the bike and total number of vehicle for the six month two thousand seventeen. देखो दो हज़ार सत्रह में जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल मई जून में दिया हुआ है क्या कि बाइक और टोटल व्हीकल का रजिस्ट्रेशन हुआ है, उसका ये डाटा आपको छह महीने का दिया हुआ है। इसमें कहा गया जो फर्स्ट नंबर जो रिप्रेजेंट कर रहा है, मतलब ये ब्लू वाला जो पार्ट है वह बाइक का है, ठीक है, और ये जो है येलो वाला पार्ट वह क्या है टोटल व्हीकल का, टोटल व्हीकल का रिप्रेजेंट कर रहा है। कहा गया based on the given data from January to April 2000, जनवरी से अप्रैल 2017 में the increase in the registration of the vehicle other than bike. देखिए अदर देन बाइक का टोटल बाइक का सत्ताईस है, सत्ताईस यूनिट, और ये बाइक कितना है इक्कीस, तो बाइक के अलावा कितना व्हीकल हो जाएगा टोटल व्हीकल में से अगर इक्कीस को माइनस कर लेंगे कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका छह यूनिट। अप्रैल में कितना है तो देखिए ये है बीस और ये है पैंतीस, टोटल व्हीकल पैंतीस है और बीस क्या है बाइक है, पैंतीस माइनस बीस कर लेंगे तो अदर देन बाइक आ जाएगा, मतलब कितना आ जाएगा पंद्रह। तो कहा गया ये अदर देन जो बाइक है कितने वृद्धि हुई है, तो छह से पंद्रह हो गए, मतलब कितना, तो नौ यूनिट की वृद्धि हुई है। देखिए थाउजेंड में दिया है तो नौ हजार आपका होगा, नौ यूनिट का मतलब नौ थाउजेंड। अगला सवाल दिया गया है, है एक कक्षा में पच्चीस लड़कों की लंबाई का माध्य एक सौ पचास, मतलब पच्चीस लड़कों की लंबाई का औसत दिया एक सौ पचास है। उसी कक्षा में पैंतीस लड़कियों की लंबाई का माध्य दिया है एक सौ पैंतालीस, तो सभी कक्षा में सभी साठ विद्यार्थियों की लंबाई का माध्य निकालना है। देखिए पच्चीस क्या है लड़का है और क्या है पैंतीस क्या है लड़कियां हैं, दोनों का औसत रेशियो कितना हो जाएगा पांच रेशियो सात। हम सिंपल कर लिए हैं ताकि ताकि आपको मल्टीप्लाई करने में आसान हो। तो औसत कैसे निकालेंगे, पांच को क्या करेंगे हम एक, एक सौ पचास से मल्टीप्लाई करेंगे, कितना हो जाएगा एक सात सौ पचास प्लस सात को किसे करेंगे, लड़की की संख्या सात है तो कितना है इसका माध्य पैंतालीस, इसको सात से मल्टीप्लाई करेंगे कितना हो जाएगा आपको ये सात पाँच पैंतीस, तीन चौदह सात अंठानवे, तीन अंठानवे तीन आपका हो जाएगा एक सौ एक। दस सौ पंद्रह डिवाइड बाई कितना करेंगे हम टोटल संख्या पाँच प्लस सात बारह। देखिए तो कितना हो जाएगा आपका ये सत्रह सौ पैंसठ, सत्रह सौ पैंसठ बट्टे बारह कर लीजिए आपका आंसर। काट लिया थोड़ा सा तो बारह एकम बारह, सिफर बचेगा पाँच, छप्पन, बारह चौके अड़तालीस, फिर आठ पचासी, बारह सत्तर चौरासी के आसपास एक सौ सैंतालीस के आसपास आपको निकालना है, वही आपको अप्रोक्सीमेटली निकालना था, ऑप्शन नंबर एक में है। अगला सवाल देखिएगा, मिश्रण का सवाल है, कहा गया है दूध पानी के एक मिश्रण का, दूध पानी के एक मिश्रण का दो बट्टे तीन भाग क्या है दूध है, ठीक है। मिश्रण की कुल मात्रा अगर इक्कीस यूनिट है तो इसमें मिल्क कितना हो जाएगा, मिल्क क्या होगा दो बट्टे तीन भाग, मतलब अगर इक्कीस का दो बट्टे तीन कितना हो जाएगा चौदह, अगर चौदह मिल्क है तो वाटर कितना हो जाएगा आपका सात यूनिट, ठीक। आगे कहा गया इसमें अगर चार लीटर पानी और मिला दिया जाता है, पहले सात लीटर था तो चार लीटर पानी और मिला जाता मिला देते हैं और मिश्रण कितना हो जाएगा पच्चीस लीटर का हो जाएगा। मिला दे तो मिश्रण में दूध का प्रतिशत क्या है, देखिए दूध चौदह ही रहेगा, चौदह, टोटल मिश्रण सिर्फ कितना जाएगा पच्चीस इंटू हंड्रेड, सिंपल है, पच्चीस से काटिए चार बार में, चौदह चौका कितना हो जाएगा छप्पन, छप्पन क्या हुआ प्रतिशत क्या है दूध है। अगला सवाल देखिए, नीचे दी गई संख्या में कौन संख्या परिमेय संख्या नहीं है। आपको पता है परिमेय संख्या किसको कहते हैं, जिसको हम लोग रूट से नहीं निकाल सकते हैं वह क्या हो जाएगा आपका अपरिमेय संख्या, ठीक है। या फिर जिसको हम पी बटे क्यू के रूप में लिख सकते हैं वह परिमेय संख्या होगा, जिसको नहीं लिख सकते हैं वह अपरिमेय संख्या। जैसे कि आप देखेंगे थ्री मतलब क्यूब रूट ऑफ सिक्सटी फोर, ये कितना जाएगा आपका फोर, क्यूब रूट ऑफ टू ये कितना जाएगा आपको टू, और स्क्वायर रूट ऑफ सिक्सटी फोर ये हो जाएगा एट। लेकिन एट को है किसी भी रूट से नहीं निकाल सकते, यहाँ पे स्क्वायर रूट दिया है तो स्क्वायर रूट से हम लोग नहीं निकाल सकते हैं, इसलिए क्या हो जाएगा रेशनल नंबर नहीं है, एक इरेशनल नंबर है। अगला सवाल देखिए, कहा गया है किसी धनराशि को चार वर्ष के लिए साढ़े सात प्रतिशत वार्षिक दर, दर पर साधारण ब्याज पर निवेश किया गया था। यदि पांच यदि निवेश पांच वर्ष के लिए क्या होता तो अर्जित ब्याज तीन सौ पचहत्तर अधिक होता, तो आरंभ में निवेश की गई राशि कितनी है। देखिए चार प्रतिशत का चार वर्ष का साढ़े सात प्रतिशत में कितना ब्याज होगा, हो जाएगा ये कितना, तीस परसेंट। अगर कहें यही राशि पांच वर्ष के लिए निवेश करेंगे तब इंटरेस्ट कितना आ जाएगा, तो साढ़े सात को पांच से हम और मल्टीप्लाई कर देंगे तो कितना आ जाएगा, thirty seven point five, simple है, थर्टी सेवन पॉइंट फाइव। अब कहा गया है ये जो दोनों का बीच का जो अंतर दिया गया है थर्टी सेवन परसेंट में जो इंटरेस्ट मिल रहा है तीस परसेंट के इंटरेस्ट से क्या है तीन सौ पचहत्तर अधिक है, मतलब दोनों का डिफरेंस कितना है, मतलब seven point five percent is equal to हमें दिया है तीन सौ पचहत्तर। तो कहा गया है निवेश की गई कुल राशि कितनी है, तो hundred percent is equal to हमें निकालना है। तो देखिए आप hundred percent is equal to इसको निकाल लीजिए। देखिए एक यूनिट इधर चल जाएगा आपको हंड्रेड में एक यूनिट इज इक्वल टू कितना हो जाएगा आपको, हो जाएगा ये पाँच, मतलब पचास, पचास को सौ से मल्टीप्लाई किए तो कितना हो जाएगा आपका पाँच हजार, ऑप्शन नंबर दो में दिया हुआ है। अगला सवाल देखिए, कहा गया है किसी घनाभ की तीन सतहों के क्षेत्रफल इतना दिया है तो घनाभ का आयतन निकालना है। पता है आपको घनाभ के सतह का क्षेत्रफल क्या होता है, एल इंटू बी, एक का, दूसरे क्या होगा बी इंटू एच और तीसरे क्या होगा एच इंटू एल। ठीक है, अगर हम इन तीनों को मल्टीप्लाई कर दें तो देखिए क्या जाएगा, L into B into H, इसका होल स्क्वायर हो जाएगा ना, मतलब सभी के क्षेत्रफल को हम मल्टीप्लाई कर देंगे तो L into B into H का होल स्क्वायर होगा। देखिए एल दो बार आया है, एच दो बार आया है और बी भी दो बार आया है। इसको हम लिख सकते हैं बीस इंटू बत्तीस इंटू चालीस, सिंपल है, मतलब L into B into H में निकालना है क्योंकि घनाभ का आयतन क्या होता है L into B into H, मतलब इस स्क्वायर को हम इधर भेजेंगे तो मतलब इधर क्या हो जाएगा स्क्वायर रूट आ जाएगा। तो बीस चौ बत्तीस और चालीस का स्क्वायर रूट हमें निकालना है। तो देखिए इसको इसको मल्टीप्लाई करेंगे कितना होगा, sixty four into four forty से कर लीजिए। तो देखिए ये कितना हो जाएगा चौंसठ और चार, चौंसठ, देखिए चौंसठ से क्या हो जाएगा आपको, सिर्फ चौंसठ होगा तो आठ निकल जाएगा रूट से, चार से दो निकल जाएगा रूट से और दो जीरो से एक जीरो निकल जाएगा, निकल जाएगा तो दस हो जाएगा। ये कितना होगा, आठ दूनी सोलह गुणे दस मतलब एक सौ साठ क्यूबिक मीटर जो होगा आपका आंसर होगा। अगला देखिए अगला सवाल कहा गया है which of the following is a reducible fraction, मतलब न्यूनांक भिन्न कौन सा है। देखिए रिड्यूसेबल फ्रैक्शन का मतलब ये हुआ कोई फ्रैक्शन जैसे देखिए चार बट्टे आठ है, इसको हम और आगे फर्दर डिवाइड कर सकते हैं, मतलब इसको लिख सकते हैं दो बट्टे चार, फिर इसको हम एक बट्टे दो लिख सकते हैं। इस सबको हम क्या कहेंगे, इस फ्रैक्शन में क्या कहेंगे हम, रिड्यूसेबल फ्रैक्शन। ठीक है, लेकिन ये कहेंगे पांच बट्टे छह है, इसको हम आगे डिवाइड नहीं कर, कर सकते हैं, तो इसको कहेंगे नॉन रिड्यूसेबल फ्रैक्शन। देखिए इसमें से कौन से ऑप्शन को हम आगे और सिंपल फॉर्म में लिख सकते हैं। तो देखिए उनासी बट्टे छब्बीस ये आगे कटेगा नहीं कट पाएगा, इकतालीस बट्टे सत्रह नहीं कट पाएगा, इक्यानवे बट्टे पंद्रह नहीं कट पाएगा। देखिए एक सौ पाँच बट्टे बारह, एक सौ बारह, देखिए आप सात से कट रहा है, पंद्रह सात एक सौ पाँच और ये क्या होता है एक सौ बारह, चौसठ नहीं होगा। ठीक है, तो इस तरह से आपको ऑप्शन नंबर एक क्या है, रिड्यूसेबल फ्रैक्शन है। अगला सवाल देखिए अलजेब्रा का A plus B plus C equal to zero दिया है, तो A cube plus B cube plus C cube का होल स्क्वायर निकालना है। पता है अगर A plus B plus C equal to zero है तो A cube plus B cube plus C cube equal to क्या होता है थ्री ए बी सी। इसका हमें होल स्क्वायर करना है, तो होल स्क्वायर इसको, इसको भी कर लेंगे तो कितना हो जाएगा nine A square B square C square, nine A square B square C square correct answer होगा। अगला सवाल देखिए ट्रिग्नोमेट्री का सवाल है, कॉट का power four theta plus cot square theta equal to three है, तो कॉसेक स्क्वायर, कॉसेक का power four theta minus cosec का स्क्वायर थीटा का वैल्यू निकालना है। देखिए पहले इसको हम कॉसेक फॉर्म में कन्वर्ट करना चाहेंगे। देखिए कॉट कॉट स्क्वायर को क्या वैल्यू होता है, अगर हम कहें one plus cot square theta is equal to क्या होता है कॉसेक स्क्वायर थीटा, मतलब cot square theta is equal क्या सकते हैं हम लोग cosec square theta देखो सॉरी ये जो cosec square theta minus one का इसका होल स्क्वायर लिख सकते हैं, कॉट का पावर फोर थीटा को इतना हम लोग लिख सकते हैं, इतना हम लोग लिख सकते हैं। फिर कॉट स्क्वायर क्या लिख लेंगे, फिर cosec square theta minus one is equal to आपको ये थ्री दिया। इसको सिंप्लीफाई करेंगे, देखिए ए माइनस बी का होल स्क्वायर पर इसको सिंप्लीफाई करेंगे कितना हो जाएगा, cosec four theta plus a square मतलब वन माइनस कितना होगा टू ए बी, तो two into cosec square theta plus यहाँ पर दिया है आपको कोसेक स्क्वायर स्क्वायर थीटा और minus one is equal to आपको थ्री दिया हुआ है। देखिए एक माइनस वन से ये हो जाएगा जीरो, ठीक है। देखिए माइनस टू कॉट यहाँ देखिएगा ये माइनस में है और ये ये प्लस में है, तो कितना जाएगा आपका कोसेक और फोर थीटा, ये कितना जाएगा minus cosec square theta is equal to three. आपको यही लाना था, यही लाना है आपको, ये आपको लाना है, इसका वैल्यू आपको थ्री आ गया तो आपको थ्री आंसर होगा। चलिए अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल सिंप्लीफिकेशन का है, कहा गया है माइनस वन बटे four into minus forty five minus फिर bracket minus ninety six divide by अगर थर्टी टू है तो इसका वैल्यू कितना होगा। तो आप देखिए ये पहले हम डिवाइड कर, कर लेंगे फंक्शन, देखिए तो माइनस ये पहले माइनस हो जाएगा कैंसिल, बत्तीस को तीन बार में कट जाएगा, ठीक है, ये माइनस होगा तो कितना जाएगा ये माइनस पैंतालीस और माइनस तीन कितना जाएगा माइनस अड़तालीस, ठीक। देखिए माइनस अड़तालीस यहाँ पर आ गया आपको पूरा माइनस अड़तालीस, देखिए माइनस और माइनस कितना जाएगा प्लस, ये बचेगा चार से काट दीजिए बारह बार में, मतलब ऑप्शन नंबर चार आपका करेक्ट होगा। अगला सवाल देखिए, मेरी वर्तमान आयु का तीन पांचवा उतना ही है जितना कि मेरे चचेरे भाई में से एक की आयु का पांचवा छठा हिस्सा। देखिए एक तरह का ये रीजनिंग का सवाल है, लेकिन हम इसको मैथ सेक्शन में इंक्लूड किए हैं क्योंकि इसको मैथ के ही अगर फ्रैक्शन, अगर आपको मैथ का ये कॉन्सेप्ट क्लियर है तभी इसको सॉल्व कर पाएंगे। अगर कहा गया है मेरी दस साल पहले पहले आयु उनकी आयु से चार साल बाद की आयु की होगी तो मेरी वर्तमान आयु कितनी होगी। देखिए यहाँ पर कहा गया है मेरी दस साल पहले आयु, अगर हम मान लेते हैं हमारी वर्तमान आयु एक्स साल है, ठीक है, तो हमारी दस साल पहले आयु कितनी हो जाएगी एक्स माइनस टेन। यहाँ तक क्लियर है। आगे कहा गया है उनकी आज से चार साल बाद की आयु होगी, मतलब ये कोई जो आदमी को इंडिकेट कर रहा है उसके अभी में अगर, अगर आयु मेरी एक्स माइनस टेन अगर दस साल पहले है तो इसको दस साल आगे, मतलब इसमें से और अगर हम चार साल और माइनस करना पड़ेगा तो कितना जाएगा एक्स माइनस फोर्टीन। जो हम दूसरे बंदे को इंडिकेट कर रहा है उसका आयु कितना होगा प्रेजेंट आयु एक्स माइनस फोर्टीन। आगे के देखिए मेरी वर्तमान आयु का तीन पांचवा मतलब थ्री एक्स बट्टे फाइव, तीन पांचवा उतना ही है जितना मेरे चाचा मेरे चचेरे भाई में से जो उनका आयु क्या है पांचवा छठा है, मतलब five by six into x minus fourteen, ठीक है। अब इसी को आपको सॉल्व करना है और आपका आंसर आ जाएगा। देखिए ये कितना जाएगा अठारह एक्स और इधर कितना जाएगा पच्चीस एक्स, मतलब कितना जाएगा आपको सेवन एक्स बचेगा, ठीक है। अब देखिए ये हो जाएगा कितना पच्चीस चौदह को ही मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना जाएगा आपको पच्चीस को चौदह से करेंगे तो कितना जाएगा आपको पच्चीस इंटू चौदह कर लीजिए कितना होगा साढ़े तीन सौ, साढ़े तीन सौ ये हो जाएगा, सात से काट लेंगे तो पचास आयु हो जाएगी। मेरी आयु कितनी हो जाएगी पचास साल। अगला सवाल देखिए कहा गया है साढ़े सात सौ की निवेशित राशि पर तीन महीने का ब्याज अठारह रुपया है तो प्रतिवर्ष ब्याज का दर कितना होगा। देखिए तीन महीने का, थ्री मंथ का अगर ब्याज अठारह रुपया है तो ट्वेल्व मंथ मतलब वन ईयर का ब्याज कितना जाएगा, इसका चार गुना मतलब सेवेंटी टू रुपीज हो जाएगी। सेवेंटी टू रुपीज किसका होता है, साढ़े सात सौ, कितना परसेंट हुआ वही आपको निकालना है, हंड्रेड से इसको मल्टीप्लाई कर लीजिए तो आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, देखिए आप काटिए इसको, ये पाँच से काटिए, पंद्रह पच्चीस पचहत्तर, पाँच दूनी दस, मतलब एक सौ कितना हो जाएगा आपका ये चौवालीस बट्टे पंद्रह। देखिए पंद्रह नमा कितना होता है एक सौ पैंतीस, नौ हो जाएगा नब्बे, मतलब पंद्रह नाइन पॉइंट सिक्स आंसर आएगा, जो कि ऑप्शन नंबर एक में दिया हुआ है। अगला सवाल देखिए, कहा गया है किसी त्रिभुज में समकोण बनाने वाली दो भुजाएं क्रमशः तीन सेंटीमीटर पांच सेंटीमीटर लंबी है, इस त्रिभुज के परिवृत्त का क्षेत्रफल निकालना है। देखिए एक त्रिभुज है, एक तीन है, एक चार है, तो इसका हाइपोटेनस कितना होगा, पांच होगा। इसका सरकम सेंटर क्या हो जाएगा, उसका एरिया आपको निकालना। सरकम सेंटर अगर ये है, हाइपोटेनस ही क्या होगा, ये सरकम सेंटर का क्या होगा, उसका व्यास होगा। ठीक है, ये व्यास होगा, मतलब इसका रेडियस कितना हो जाएगा, फाइव बट्टे दो हो जाएगा इसका रेडियस। फाइव बट्टे दो रेडियस आएगा तो हमको एरिया निकाल सकते हैं, निकाल सकते हैं सर्कल का, यानी कितना होता है पाई आर स्क्वायर, मतलब पाई इंटू ये कितना होगा पच्चीस बट्टे चार, क्या लिखेंगे सिक्स पॉइंट टू फाइव, मतलब सिक्स पॉइंट टू फाइव पाई। चलिए अगला सवाल देखते हैं। देखिए सिंप्लीफिकेशन का सवाल है, माइनस दो सौ इकसठ, इस तरह से आपको ये फंक्शन दिया है, आपको आंसर निकालना है। देखिए आप यूनिट डिजिट ऑप्शन को चेक करेंगे, सभी का यूनिट डिजिट क्या है, डिफरेंस है। अगर यूनिट डिजिट डिफरेंट है तो हम सिर्फ यूनिट डिजिट निकाल के भी आंसर को मार्क कर सकते हैं। देखिए माइनस एक और माइनस जीरो, तो माइनस एक ही रहेगा, फिर जाएगा कितना है माइनस माइनस प्लस, माइनस एक और प्लस एक, जीरो हो जाएगा। फिर देखिए एक और माइनस माइनस कितना हो जाएगा प्लस एक, मतलब एक प्लस एक कितना हो जाएगा दो, दो ही आपका यूनिट डिजिट आया, दो ही आपका यूनिट डिजिट वाले ऑप्शन में, ऑप्शन नंबर चार में दिया हुआ, ऑप्शन नंबर चार करेक्ट होगा। इस तरह से देखिए अगला सवाल समय और कार्य का है। कहा गया है किसी कंप्यूटर गेम में एक बिल्डर दस घंटे में दीवार बना सकता है, जबकि एक विध्वंसक चौदह घंटे में पूरी तरह से दीवार को ध्वस्त कर सकता है। तो जमीन स्तर पर दोनों मिलकर बिल्डर और विध्वंसक एक साथ काम करने लग गए, लेकिन सात घंटे बाद क्या विध्वंसक को बाहर निकाला गया। दीवार का निर्माण करने के लिए कुल कितने समय, कितने घंटे लगे। देखिए विध्वंसक मान लेते हैं ए है और एक क्या है बी है, ठीक है, बी क्या है, ए विध्वंसक है और ये क्या है बिल्डर है। ये काम को दस दिन में दस घंटे में दीवार बना सकता है, जबकि ये क्या है इसको चौदह घंटे में इसको तोड़ सकता है। दोनों का एलसीएम कितना हो जाएगा सत्तर, ए की क्षमता कितनी हो जाएगी सात, बी की क्षमता कितनी हो जाएगी पांच। अब देखिए दोनों अगर सात घंटे तक काम में लगा रहा तो कितना यूनिट काम कर पाएगा, तो सात माइनस करेंगे पांच, यहाँ पर क्योंकि क्या है पांच डिस्ट्रॉय करता है, तो मतलब क्या हो जाएगा दो यूनिट एक घंटा में किया तो सात घंटे में कितना हो जाएगा चौदह यूनिट किया, तो काम कितना बच गया अब छप्पन यूनिट। सात घंटे के बाद क्या है बी चला जाता है, छप्पन यूनिट बचे हुए काम को एक कितने दिन में कर लेगा, कितने घंटे में कर लेगा, सात से डिवाइड कर लेंगे, मतलब कितना हो जाएगा आठ घंटा। पहले सात घंटा काम किया और अब आठ घंटा, मतलब टोटल काम कितना लगा, घंटा कितना लगा पंद्रह घंटा, तो पंद्रह घंटा आपका करेक्ट आंसर होगा। अगला सवाल देखिए, नीचे दी गई भिन्न में से किसमें पांच बट्टे आठ जोड़ने पर एक बन जाती है, मतलब एक बट्टे पांच आठ आपको निकालना है, मतलब आपको कितना जाएगा तीन बट्टे आठ। देखिए तीन बटा आठ के ऑप्शन में नहीं दिया, इसको डबल कर लिए छः, यहाँ पर कितना जाएगा सोलह, वही आपको ऑप्शन नंबर दो में दिया हुआ है। अगला सवाल देखिए, सिंप्लीफाई करना है, सत्ताईस देखिए माइनस दिया है, ये बिग ब्रैकेट है, फिर मीडियम है, छोटी ब्रैकेट, इसको पहले सॉल्व किए। देखिए तेरह माइनस दो, माइनस तेरह माइनस दो कितना होगा, माइनस पंद्रह और पंद्रह, ये दोनों कैंसिल कितना हो जाएगा आपका, ये जीरो हो जाएगा। छियालीस माइनस जीरो छियालीस रहेगा, फिर अड़तीस माइनस छियालीस कितना हो जाएगा, माइनस आठ, माइनस आठ और माइनस एक कितना हो जाएगा, प्लस सत्ताईस प्लस आठ कितना हो जाएगा आपका पैंतीस। अगला सवाल देखिए, अब देखिए हम लोग रीजनिंग सेक्शन को सॉल्व करते हैं। देखिए कहा गया select the odd figure out of the given series. देखिए इसमें सीरीज में से कौन सा ऑड फिगर है, देखिए तीन लाइन है, फिर एक्स है, एक्स के ऊपर एक डॉट है, ठीक है। बीम देखिए तीन लाइन है, एक्स है, एक्स के ऊपर एक डॉट है, तीन लाइन है, एक्स के ऊपर दो डॉट है, बाकी सब देखिए एक ही डॉट है, तो यानी सी क्या है, एक ऑड नंबर है, ऑड है इस सीरीज में, तो इसका मतलब क्या होगा, सी ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। आगे देखिए कहा गया है सी एक्स बिंदु ए बिंदु से यात्रा करना प्रारंभ करता है, ठीक है, ए बिंदु से यात्रा करना कोई प्रारंभ करता है, पश्चिम की ओर, पश्चिम की ओर 80 किलोमीटर चलता है। देखिए मान लेते हैं बिंदु ए है, ये पश्चिम की ओर चला 80 किलोमीटर, ठीक, तथा बाएं इधर इसका जो है इधर जा रहा है तो बाएं ओर इसका इधर होगा, इधर मुड़ता है और फिर क्या है 50 किलोमीटर चलता है और बिंदु बी पे पहुंच जाता है। तो ए और बी के बीच का लघुत्तम दूरी मतलब सबसे लोएस्ट डिस्टेंस, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस क्या होगा ये निकाल। देखिए राइट एंगल ट्रायंगल बनता है, मतलब हाइपोटेनस आपको निकाल, रूट कितना जाएगा 80 का स्क्वायर प्लस 50 का स्क्वायर, मतलब चौंसठ प्लस पच्चीस कितना जाएगा 89, मतलब रूट हंड्रेड एट्टी नाइन। और ये देखिए दस दस से एक दस बाहर, मतलब दस रूट एट्टी नाइन आपका आंसर होगा। अगला देखिए कहा गया है, स्टेटमेंट दिया गया है, politician marry only beautiful girls, X is beautiful. मतलब कहा गया है कोई जो राजनेता होता है वो हमेशा क्या होता है, ओनली लगा ध्यान रखिएगा, हमेशा सुंदर लड़की से शादी करता है और एक्स क्या है, एक सुंदर है। अब देखिए X will marry a will marry a politician, politician मतलब देखिए एक्स क्या है, पॉलिटिशियन से शादी कर सकती है, ठीक है, ये आपका सही हो सकता है। आगे देखिए सेकंड में X won't marry a politician, मतलब एक्स पॉलिटिशियन शादी नहीं करेगा, दोनों एक दूसरे से क्या है, कंट्राडिक्ट है। अगर एक सही होगा तो दो नहीं होगा, दो सही होगा तो एक नहीं सही होगा, मतलब या तो एक या फिर दो अनुसरण करता है। आगे देखिए choose the correct mirror image of the problem if the mirror is placed to the right. देखिए मिरर यहाँ पर रखा हुआ है तो इसका इमेज आपको निकालना है। देखिए जैसे ही मिरर होगा तो क्या होगा, ये पलटेगा, इस तरह तरह का आएगा। देखिए ये जो ट्रायंगल है, ट्रायंगल प्लस प्लस जैसे ज्यों का त्यों रहेगा, ठीक है। देखिए ज्यों का त्यों में सिर्फ ऑप्शन एक बी में ही दिया हुआ है, देखिए बाकी सब उलट पुलट दिया है, तो आपको ऐसे भी आप ऑप्शन एलिमिनेट करके भी इसको सॉल्व कर सकते हैं। बी आपका करेक्ट आंसर होगा। अगला देखिए कहा गया है कि consider the given question and decide which of the following statement is sufficient to answer the question. क्या है, who among P Q R S T is the lightest in weight, मतलब सबसे हल्का व्यक्ति कौन है, P Q R S T, पांच आदमी का जिक्र कहा गया। स्टेटमेंट वन में क्या कहा गया है, Q's weight is less than P and S, ठीक है, पी और एस से क्या है, क्यू का वेट कम है और Q and S and also S weight is greater than T. देखिए एस का वेट क्या है, टी से बड़ा है। अब देखिए स्टेटमेंट एक के हेल्प से बता सकते हैं कौन सा छोटा है। देखिए यहाँ पर चार ही व्यक्ति का जिक्र हुआ है, पांचवा व्यक्ति तो है भी नहीं यहाँ पर, तो इसका मतलब एक के हम हेल्प से सबसे छोटा कौन है वो नहीं बता सकते हैं। सेकेंड स्टेटमेंट को देखिए, आर का जो वेट है क्यू से बड़ा है, आर का वेट क्या है क्यू से, आर का वेट क्यू से बड़ा है लेकिन टी से छोटा है, टी से छोटा है। इसका मतलब क्या हो जाएगा, देखिए इसको हम दोनों का कंबाइन लिखेंगे तो क्यू का वेट क्या हो जाएगा, आर से बड़ा है, क्यू का वेट पी से भी छोटा है और एस से भी छोटा है, लेकिन टी से क्या है, टी से बड़ा है। और यहाँ देखिए अगर आर कंबाइंड कर देते हैं तो ये क्यू आर हो जाएगा और आर क्या है, टी से भी छोटा है। इस तरह से आपको दिया गया है, मतलब एक और दो के हेल्प से क्या होगा, सबसे जो लाइटेस्ट व्यक्ति क्या होगा वह क्यू होगा। ठीक है, तो यानी वन और दो को कंबाइन करके हम आंसर को दे सकते हैं। अगला सवाल देखिए कहा गया है the given Venn diagram represent the student who can speak different language according to it total number of student who can speak exactly two language. देखिए हिंदी, इंग्लिश और तमिल बोलने वाले का ये तरह का वेन डायग्राम दिया गया है। कहा गया है वैसे छात्र जो दोनों सिर्फ दो को दो लैंग्वेज बोलता हो। देखिए सिर्फ दो लैंग्वेज बोलने वाले में देखिए वो क्या है, वो क्या है, तमिल ही बोल सकता है और हिंदी भी बोलता है, तो वो हो जाएगा। देखिए एन क्या है, तीनों लैंग्वेज बोलता है, तीन, तीनों को नहीं इंक्लूड करेंगे। देखिए एम, देखिए एम तमिल भी बोलता है और इंग्लिश भी बोलता है, तो एम हो जाएगा। और एल क्या है, दोनों लैंग्वेज बोलता है, इंग्लिश और हिंदी, तो एल हो जाएगा। टोटल छात्र कितना हो जाएगा, O plus M plus L, जो कि ऑप्शन नंबर चार में दिया हुआ है। आगे सवाल में कहा गया है कि how many triangles represent in the following figure. देखिए कितने ट्रायंगल बन रहा है। देखिए इस ट्रायंगल को आप देखिए पहले, इसमें देखिए ट्रायंगल एक, एक ये बना, एक दो ये बना, और एक इसको हटा देंगे तो एक पूरा ट्रायंगल ये बना, मतलब तीन ट्रायंगल इसमें बना, तो तीन क्या होगा इसमें भी बनेगा, और तीन क्या हो जाएगा इसमें भी बनेगा, और तीन क्या हो जाएगा इसमें भी बनेगा। इस तरह कितना जाएगा बारह, सॉरी बारह ट्रायंगल बन गया। अब देखिए ये तो हम ले लिए यहाँ से यहाँ तक का, लेकिन देखिए एक ट्रायंगल यहाँ भी बन रहा है आपको, सही देखिएगा आप लोग, एक ट्रायंगल आपको यहाँ भी बन रहा है और एक ट्रायंगल आपको यहाँ भी बन रहा है। इस तरह से कितना जाएगा, दो ट्रायंगल और हो जाएगा, मतलब टोटल फोर्टीन ट्रायंगल्स बन रहे हैं। देखिए आगे सीरीज में कहा गया ए सी टी ए ई मतलब एक्ट एग इंक। ठीक है, तो अगला सीरीज क्या होगा, तो देखिए सीरीज में क्या है, जो फर्स्ट लेटर जो है आपको वॉवेल से स्टार्ट हुआ है, पहले ए आया है, फिर ई आया है, फिर आया है, आगे क्या होगा ओ आएगा। ओ से स्टार्ट होने वाले क्या है, ऑप्शन नंबर चार में दिया हुआ है। देखिए अगला सवाल कहा गया है below the figure is embedded in one of the following answer which of the correct figure. देखिए ये जो फिगर है किसमें है वो आपको बताना है। देखिए ऑप्शन ए में नहीं है, देखिए यहाँ पर है लेकिन ये आपको ओपन है, तो ये आपको एलिमिनेट हो जाएगा। ऑप्शन थर्ड में देखिए ये ऐसे ऐसे में टेढ़ा कर दिया है, ये नहीं है। ऑप्शन बी में देखिए इस तरह से आपको एक ये फिगर आपको यहाँ पर इंक्लूडेड है। ठीक है, तो आपका क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। देखिए ऑप्शन अगर सी में भी देखते हैं, देखिए एक ऐसे दिया हुआ है लेकिन देखिए यहाँ पर क्या है, एक फ्लैट लाइन दे दिया गया है। ऑप्शन सी में देखिएगा इसको देखिए एक साइड इधर भी है तो ये ऐसे दे दिया गया है, फिर एक ऐसे है, मतलब ये ऐसे राउंड दिया गया है तो राउंड इसमें नहीं है, इसलिए आपको डी भी एलिमिनेट हो जाता है। अगला सवाल देखिए कहा गया choose the correct water image. देखिए वाटर इमेज मतलब यहाँ पर आप मिरर को रखिए तो आपका इमेज बन जाएगा। वाटर इमेज क्या हो जाएगा, जस्ट ये पलट जाएगा, मतलब ये वाला क्या जाएगा नीचे जाएगा और ये वाला चल जाएगा ऊपर। ठीक है, तो ये वाले पार्ट क्या हो जाएगा आपके नीचे आने चाहिए। देखिए नीचे किस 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 में है, नीचे ऊपर वाली, ये गलत हो गया आपका, ये नहीं है, देखिए ये है और ये है, ठीक है। देखिए लेकिन देखिए ये जो है इस साइड इस डायरेक्शन में है, तो वाटर इमेज भी क्या बनेगा, इसी डायरेक्शन में आपको बनने चाहिए, जो कि सी में दिया है, डी इस तरह से आपको एलिमिनेट हो जाएंगे। आगे देखिए कहा गया है answer the correct water image of the, देखिए इसमें भी क्या है वाटर इमेज आपको निकालने हैं। देखिए ये, ये जो है आपको क्या है वाटर इमेज में क्या होगा, नीचे बनेगा, ये, ये चलाएगा नीचे में, तो नीचे में क्या है देखिए ये तो आपको बी वाला एलिमिनेट हो जाएगा। देखिए ए में देखिए ये लाइन एक्स्ट्रा दिया हुआ ये वाला लाइन, तो ये भी एलिमिनेट हो जाएगा। डी में देखिएगा तो ये आपको ऐसे कर दिया है, जो कि ये इस तरह फ्लैट लाइन है, फ्लैट है सरफेस, वो फ्लैट नहीं दिया है, तो डी भी आपको एलिमिनेट हो जाएगा, यानी A B B C D, मतलब सी सी बचा है बाकी सब एलिमिनेट हो जाएगा, मतलब सी आपका आंसर होगा। अगला सवाल देखिए, तार्किक सवाल है, कहा गया है तर्क में कि बस यात्रा कंपनी, कंपनी बेस्ट है जिन्होंने क्या है कि अपने किराए में दस प्रतिशत की वृद्धि करने का फैसला किया हुआ है। अनुमान क्या हो सकता है कि यात्री बेस्ट बस यात्रा कंपनी से कम किराए वाली अन्य बसों का विकल्प चुन सकती है, क्योंकि क्या है बेस्ट कंपनी वाली क्या है दस परसेंट का वृद्धि कर देती है, तो क्या होगा यात्री बेस्ट के अलावा जो कंपनी है उसके अलावा जो कम सस्ता में ट्रेवल करवा सकता है उसको ऑप्शन चूज कर सकती है, ये तो सही हो सकता है। आगे देखते हैं, किराया वृद्धि करने के बाद भी क्या होगा कि यात्री की संख्या पहले जैसी बनी रह सकती है, क्योंकि क्या होगा अगर ये बेस्ट क्वालिटी देती हो तो इसमें क्या होगा संख्या बनी सेम रह सकती है, यानी मतलब क्या होगा both A and B are implicit, मतलब ऑप्शन नंबर थर्ड आपका करेक्ट होगा। आगे देखिए कहा गया है अगर घड़ी पर नंबर एक पर क्या है हम एम लिख देते हैं, दो पे एन, तीन पे ओ, चार पे पी, इस तरह से लिखते जाते हैं। तो कहा गया है इक्कीस जब बज रहा होगा उस समय घंटे की सुई पे कौन सा अक्षर होगा, इक्कीस का मतलब क्या हो जाएगा, इक्कीस का मतलब यानी सात बज रहा होगा, ठीक है, इक्कीस सॉरी इक्कीस का मतलब क्या हो जाएगा उन्नीस, उन्नीस मतलब नौ बज रहा होगा, नौ बज रहा होगा उस समय, ठीक है। देखिए तो चार पे क्या होगा पी, पांच पे कितना हो जाएगा क्यू, छह पे कितना हो जाएगा आर, इसी तरह से क्या हो जाएगा ये सात पे क्या जाएगा एस, टी पे हो जाएगा कितना आठ और यू पे कितना जाएगा आपका नौ। इस तरह से आप भी निकाल सकते हैं, या फिर डायरेक्ट देखिए यहाँ पर नौ आपको इसमें क्या करना है तो आठ जोड़ेंगे कितना हो जाएगा, ये तो सिंपल था। अगर देखिए एक पर क्या है एम है तो नौ कब बजेगा जब इसमें हम आठ जोड़ेंगे, तो तेरह में हम आठ जोड़ देंगे कितना हो जाएगा इक्कीस वाले नंबर, इक्कीस वाले नंबर कितना होता है यू का होता है, इक्कीस प्लस वैल्यू, इसे भी निकाल सकते हैं। कहा choose the correct analogous word pair the given alternative. देखिए कारपेंटर क्या है हैमर का इस्तेमाल करता है, तो क्रेन क्या होगा बिल्डर, ये गलत है। देखिए प्लम्बर क्या है रेंच का इस्तेमाल करता है, जो कि ऑप्शन नंबर दो करेक्ट होगा। आगे देखिए कहा गया है कौन सा यानी आंसर में ये जो है फिगर इंक्लूडेड है, मतलब देखिए आप पहले एम वाली फिगर कहीं देखिए, देखिए इसमें नहीं है एम, इसमें देखिए हो सकता है ये एम है यहाँ पर, और एक लाइन ऐसे भी ड्रॉ किया गया है, एक ऐसे भी है, तो मतलब आपको बी होगा। देखिए सी में नहीं है कहीं एम है, इसमें है एम हो सकता है, लेकिन ऐसे लाइन एक ड्रॉ नहीं किया गया, डी भी एलिमिनेट हो जाएगा, मतलब ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट होगा। आगे कहा गया है लोगों को सोचना है कि सरकार को कर भुगतान एक बोझ और अपव्यय है, इसलिए वे कर देने से बचते हैं और या फिर स्वयं टैक्स नहीं देते हैं। सरकार क्या है निष्कर्ष में क्या हो सकता है, सरकार को जनता में जागरूक पैदा करनी चाहिए कि सरकार को किया जाने वाला जो कर है देश के निर्माण में कार्य आता है, ऑप्शन एक करेक्ट हो सकता है। आगे देखिए तो कर में वृद्धि कर देनी चाहिए ताकि ज्यादा धनराशि एकत्रित हो सके, यानी कि दो क्या है इनकरेक्ट हो जाएगा, क्योंकि कर ज्यादा करने से और भी लोग नहीं लोग, लोगों के ऊपर क्या होगा भुगतान करने की राशि बढ़ जाएगी, जिस कारण से ये दो एलिमेंट हो जाएगा, मतलब ओनली क्या हो जाएगा एक ही फ्लो कर रहा है। ठीक है, अगला सवाल देखिए कहा गया है इसमें मिसिंग लेटर निकालना है। देखिए बी है, यहाँ पर डी है, मतलब दो की वृद्धि हुई है, तो क्या होगा चार में दो जोड़ देंगे कितना होगा छह, मतलब एफ आ जाएगा, फिर एफ से एट मतलब एच मतलब आठ आ गया। ठीक है, आगे देखिए जी से आया है मतलब सात दो नौ, दो फिर जोड़ा गया है, नौ मतलब दो ग्यारह मतलब के का यानी एफ के, तो एफ के वाले ऑप्शन तीन में दिया हुआ है। इस तरह से आपके सारे हम मैथ और सारे मैथ और रीजनिंग के हम लोगों ने सारे क्वेश्चन को आपको सॉल्व करवा दिया। उम्मीद करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा और ये आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को अवश्य ही सब्सक्राइब कर ले। वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।